इसकी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए बेसिकली आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे difference between render method and components method. क्या होता है render मेथड्स एंड क्या होता है components मेथड, आपको कौन सा यूज़ करना चाहिए, कौन सा आपके लिए बेस्ट है, इस वीडियो के एंड ऑफ एंड आपको ये पता चल जाएगा। तो काफ़ी लोगों के डाउट्स आते हैं कि क्या होता है render एंड क्या होता है components, तो आपको मैं बताता हूँ। देखो ये जो वही कोड है जो हम लोगों ने पिछले वाले वीडियो के अंदर राउटर वाला पार्ट हमने देखा था, इसी को हम लोग कंटिन्यू करते हैं क्योंकि इसी के अंदर तो ये दोनों चीज़ें आती हैं। अब अगर मैं होम पे जाता हूँ तो होम अबाउट, देखो मेरा पेज यहाँ पे बिल्कुल लोड नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये है कि सिंगल पेज एप्लीकेशन हम लोगों ने क्रिएट कर ली है। ऑलराइट, सो अभी मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पे बेसिकली मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे देखो मैंने components का यूज़ कर रखा है, इस तरीके से components का यूज़ कर रखा है, ठीक है। तो यार मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे प्रॉप्स भी सेट कर सकता हूँ। मैं कहाँ पे प्रॉप्स सेट कर सकता हूँ? मैं प्रॉप्स सेट कर सकता हूँ कि जो मेरा, ये जो मेरी अबाउट है, सपोज that मेरा जो सर्विस वाला सर्विस डॉट जेएस वाली फाइल है, इस पर मैं एक बार आता हूँ, उसके अंदर कुछ इस तरीके से यहाँ पे कोड लिखा गया है और आप लोग देख सकते हो बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पे मैंने कोड लिखा है, इसमें कोई भी रॉकेट साइंस वाली बात नहीं की है। मैंने एक सिंपल सा components बनाया और इसको मैंने एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट सर्विस कर दिया। अब, अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, मैं यहाँ पे लिखूँगा प्रॉप्स। अगर मुझे पास करना हो तो प्रॉप्स मैं किस तरीके से पास करूँगा, क्योंकि मैंने प्रॉप्स पे एक कंप्लीट वीडियो बना के आपको दिया था। अगर आपको प्रॉप्स के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट करना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पे लिखूँगा प्रॉप्स, ठीक है, इस तरीके से। और एक काम करते हैं, हम लोग व्यू पे क्लिक करके वर्ड ऐप पे क्लिक कर लेते हैं, थोड़ा सही से आपको दिखाई देंगे चीज़ें, ठीक है। और ये जो सर्विस है, मतलब मैं बार बार यार देखो this is the service page, फिर मैं यहाँ पे अगर आपको अबाउट पे लेके चलूँ तो देखो this is the about page, ठीक है। उसके बाद में अगर मैं आपको लेके चलूँ होम पे तो देखो this is the home page, ठीक है। तो मैं नहीं चाहता कि इस तरीके से मैं स्टैटिक कोड लिखूँ, मैं प्रॉप्स के ज़रिए भी इसको पास कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं सर्विस पे जाऊँगा और यहाँ पे चल के मैं क्या लिखूँगा, यहाँ पे चल के मैं इस तरीके से मैं यहाँ पे लिखूँगा प्रॉप्स डॉट नेम, इस तरीके से प्रॉप्स डॉट नेम यहाँ पे सेट कर दूंगा। अब ये प्रॉप्स डॉट नेम क्या है, प्रॉप्स डॉट नेम क्या है, प्रॉप्स डॉट नेम अभी के लिए कुछ नहीं है। अभी के लिए आप लोग इतना समझो कि इस नेम के अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू असाइन की जाएगी जो हम लोग बताएंगे कि क्या होने वाली है। सेव करेंगे। अब जैसे मैं इसको सेव करता हूँ आपको यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम दिखाई देगी। प्रॉब्लम वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं दिखाई देगी, लेकिन ये दिस इज़ द पेज ही दिखाई देगा। किस पे, ये जो सर्विस वाला पेज है इस पे, ठीक है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, देखो अबाउट पे हूँ मैं अभी, लेकिन जैसे मैं सर्विस पे चलता हूँ, ये देखो दिस इज़ सर्विस पेज है, बट सेव करूँगा यार मैं इसको, सेव नहीं किया शायद मैंने इसको। और यहाँ पे मैं इस वाली फाइल को सेव करूँगा इस तरीके से, ठीक है। हाँ अब शायद सही है, और uh, हाँ अब सही है।
ओके, और मैं यहाँ पे चलूँगा, ये देखो दिस इज़ द पेज मुझे दिखाई दिया। मैंने पहले इसको सेव नहीं किया था इसलिए वो प्रॉब्लम यहाँ पे दिखाई दे रही थी कि सर्विस पेज है वो, ठीक है। लेकिन अभी देखो जो है वो है दिस इज़ द पेज, मतलब यही तो है ना कि अगर मैं सर्विस पे चलता हूँ तो देखो ये दिस इज़ द पेज है, प्रॉप्स डॉट नेम, इसको नहीं आइडिया कि क्या है। अब हम लोग बताते हैं क्या है। देखो हम लोग ऐप डॉट जेएस पे चलते हैं, यहाँ पे हमने इंपोर्ट तो करना पड़ेगा। देखो मैंने इंपोर्ट कर रखा है और मैंने सिंपली स्विच के अंदर रूट यूज़ करते हुए मैंने यहाँ पे components के अंदर सर्विस को यहाँ पे डाल रखा है। अगर आप लोग सोचते हो कि जैसे हम लोग प्रॉप सेट करते थे पहले वैसे ही हम लोग यहाँ पे डिफाइन करते तो काम बन जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने वहाँ पे नेम पास किया ना, तो अगर मैं नेम इक्वल्स टू यहाँ पे इस तरीके से सर्विस डालता हूँ, सिंपल सेव करता हूँ, ठीक है। तो अब आप लोग देखिएगा, अब आपके सामने एक एरर दिखाई देनी चाहिए। अभी आपको आपके सामने कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, एरर भी नहीं है, लेकिन आपका काम भी यहाँ पे नहीं बना। एक टाइप से वो एरर ही बोल सकते हो क्योंकि आपका जो आउटपुट आना चाहिए था वो नहीं आ रहा है। तो अब हम लोग क्या वर्क करेंगे, अब हम लोग सिंपल ऐसा करेंगे, इसको हटाएंगे, ठीक है, और इस सर्विस को इस तरीके से हम लोग यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन का यूज करते हुए इक्वल्स टू, और इसके अंदर हम लोग सिंपल कर सकते हैं इस सर्विस को डिफाइन, इस सर्विस को हम लोग यहाँ पे डिफाइन करते हुए सेल्फ क्लोजिंग टैग से हम लोग उसको क्लोज कर देंगे इस तरीके से, इसको हटा देंगे फालतू में। इसके अंदर मैं आके इस तरीके से नेम इक्वल्स टू, अगर मैं यहाँ पे सर्विस डालूँ, सेव करूँ मैं, ठीक है, इस तरीके से मैं सेट करूँ और मैं एक काम और कर लेता हूँ, व्यू पे क्लिक करके सिंपल वर्ड रैप पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे जाऊँ, अब मैं जैसे सर्विस पे क्लिक करूँगा सो थ्री टू वन EXCELLENT, ये देख सकते हो सर्विस पेज, मतलब this is the service page मेरे सामने यहाँ पे प्रॉपर्ली दिखाई दे रहा है। होप कि ये चीज़ें आपको क्लियर हुई है, ठीक है। इस तरीके से हम लोग इसमें प्रॉप सेट कर सकते हैं। अगर मैं सिंपली अबाउट पे जाऊँ तो अबाउट पे मुझे सेम चीज़ यहाँ पे सेट करनी पड़ेगी। मैं यहाँ पे लिखूँगा प्रॉप्स, ठीक है, और यहाँ पे मैं लिख दूँगा प्रॉप्स डॉट नेम, इस तरीके से इसके अंदर चल के props dot name, props dot name का मतलब क्या है, प्रॉप्स डॉट नेम का मतलब ये है कि हम लोग यहाँ पे सेट कर रहे हैं, सेव करेंगे, ऐप डॉट जेएस पे चलेंगे और यहाँ पे आके ये जो, अम, ये जो मेरा अबाउट है यहाँ पे चल के सिंपल सेम चीज़ इसी को मैं यहाँ पे कंप्लीट कॉपी कर लेता हूँ, मुझे बार बार इसको लिखने की नीड नहीं है। इसको मैं इस तरीके से पेस्ट कर लूँगा, ठीक है। इसके अंदर सर्विस की जगह instead of service I will write क्या, ओनली अबाउट, सिंपल, ठीक है। और इसके अंदर मैं अबाउट लिख के मैं क्या करूँगा, मैं इस नेम के अंदर सेट कर दूंगा अबाउट, क्योंकि मैंने प्रॉप्स डॉट नेम अबाउट के अंदर सेट कर रखा है एज ए प्रॉप्स। प्रॉप्स का मतलब सिंपल प्रॉपर्टीज़ होता है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं होता है। मैं यहाँ पे डाल दूंगा अबाउट, सिंपल, ओके, सेव करूँगा, ठीक है। अब जैसे मैं इसको सेव करूँगा, कंपाइल यहाँ पे सक्सेसफुली हो चुका है। मैं यहाँ पे होम अबाउट पे चलता हूँ, ये देखो अबाउट पेज सर्विस, और होम को हम लोग रहने देते हैं। आप लोग होम को भी क्रिएट कर लीजिएगा अगर आपको लगता है, लेकिन मुझे नहीं लगता, तो मैंने सर्विस और ओनली अबाउट को ही मैंने यहाँ पे डिज़ाइन किया। अब आपको बताता हूँ मैं सिंपल अभी मैंने components यहाँ पे यूज़ किया है, ठीक है। अब मैंने components यहाँ पे यूज़ किया, component के अंदर कुछ इस तरीके से आउटपुट आ रहा है, देखो ये देख सकते हो आप लोग, ठीक है। बट अगर मैं यहाँ पे चल के मैं क्या करता हूँ, अगर मैं यहाँ पे चल के आ, मैं यहाँ पे लिखता हूँ सिंपल render, अगर मैं एक काम करता हूँ इस सर्विस वाले के अंदर मैं लिखता हूँ render, इस component को हटा के यहाँ पे मैं लिख दूँगा सिंपल render इस तरीके से। अगर मैंने render लिखा इस तरीके से और मैंने सेव किया, देख सकते हो आप इसमें कोई एरर नहीं आई, ओके। और यहाँ पे हम लोग चलते हैं, कोई एरर नहीं है। अगर मैं सर्विस पे चलता हूँ, ये देखो आउटपुट यहाँ पे क्लियर आ रहा है। जो पहले के केस में जो आउटपुट आ रहा था वो आउटपुट अभी भी हमारे साथ आ रहा है, लेकिन सिंपल हो क्या रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। अब आप लोग बोलोगे फिर यार इसमें डिफरेंस क्या है कि अगर आ, हम लोग component यूज़ करते हैं, render यूज़ करते हैं, बात तो एक ही हुई, हम लोग को यूज़ कौन सा करना चाहिए जब दोनों सेम है। तो बेसिकली कहने का सिंपल मतलब ये है कि जो render होता है, जो render method होता है, वो क्या करता है कि हमको जितना एक बार ओनली लोड करेगा डेटा को, उसके बाद में क्या करेगा, जो जितना दिखाना उतना दिखा देगा, ठीक है। लेकिन जो component होता है वो बार बार रीलोडिंग करता है। जैसे मैं component यूज़ करता हूँ तो जो सारा डेटा है उसको फिर से लोड करके दिखाएगा। जैसे मैं अबाउट पे चलता हूँ तो इसने फिर से डेटा लोड करके दिखाया। आपको अभी के लिए कुछ पता नहीं चला इसमें, लेकिन ऐसा हुआ बैकग्राउंड के अंदर कि सारा का सारा कंटेंट था उसको लोड करना पड़ा। जैसे ही हम लोग render method का यूज़ करते हैं तो जो जितना चाहिए उतना अपडेट करता है हमारे पेज पे। तो यार मैं सिंपल आपको बता देना चाहता हूँ कि आप लोग render method का यूज़ किया करो, ये थोड़ा फास्ट है और आप लोग सिंपली इसमें अपने डेटा को सेव कर सकते हो, ठीक है। अपने जो आप जो भी वेबसाइट बना रहे हो उसमें जो डेटा है, मतलब आपकी वेबसाइट थोड़ी तेज़ी के साथ ओपन हो तो आप लोग render method का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। components वगैरह क्या होते हैं कि आ, सारा कंटेंट फिर से लेके आएंगे तो थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे, लेकिन आपको अभी के लिए पता नहीं चलेगा कि component बेस्ट है फिर render बेस्ट है। जब आप लोग एक्चुअल में यूज़ करोगे, काफ़ी एक रियल टाइम प्रोजेक्ट पे आप लोग काम आ, काम करोगे, तब आप लोग यूज़ करोगे ना render एंड component, तब आपको डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा, आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से इसको यूज़ करना होता है और कौन सा हमारे लिए बेस्ट है। सो होप कि गाइस इस वीडियो के अंदर आपको ये दो render and component methods clear हो गए होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye.